पूर्वा फालगुनी नक्षत्र सुबा साढ़े आठ वजे से लग जाएगा जिसके नक्षत स्वामी शुक्र देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, तेजस्वी, गंभीर, साहसी और यात्याप्रीर होते हैं ये इमांदार, उदार हिर्दय वाले, संगीत प्रेमी और सौकीन होते हैं कीमती वस्तूओं और आभूशनों के प्रेमी, सेयर और सटे बाजारी में रूची रखने वाले, विश्वास पात्र और अपनी अभिलासाओं की पूर्ती करने में समर्थ होते हैं ये धर्म को मानने वाले और मान सम्मान को अधिक महतु देने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सूर्य और सुक्र की स्थिति अनकूल रही, तो पूर्ण सफल होंगे मेश राशी वाले जातकों के मन में चल रहे, अंतरगंद और मानसिक दवाव से रहत मिलेगी चंद्रमा पांचमे घर में सुक्र के नक्षत में चल रहे हैं आपके संघर्स और आत्म विश्वास से रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे खुशाली और पारिवारिक प्रिणा बनी रहेगी, अच्छे कामों में पूजी निवेश और बच्चों पर खर्च की संभावना बनती है कुछ मामलों में रुकावट या अवरोध की स्थिती पैदा हो सकती है विद्यार्थी गुर्जावान महसूस करेंगे, अपने सामान के प्रति सावधान रहें और पारिवारिक दाईत की पूर्ती होगी ब्रिश रासी से चंद्रमा चौथे भाव में सुक्र के नक्षतर में चल रहे हैं आपकी सक्रियता और कारेशमता ब्यावसाईक उद्देश के साथ ही घर ग्रिहस्ती के भी रचनात्मक कारियों के प्रतिकेंद्रित होगी थोड़ी बहुत रुकावटों के बावजूद भी आप अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे नई कारियोजनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है साथ ही सामाजिक सहयोग आपको मिलता जाएगा मगर विभागी अधिकारियों का सहयोग कम हो सकता है संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारिकरम के लिए समय अनुकूल है स्वास्त को नजर अंदाज ना करें उचित शिकित्सर की परामर्श अवस्चक होगा मिथुन राशी वाले जातकों के लिए ब्यावसाइक पक्ष की अनुकूलता बनी रहेगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा आपके प्रयास और आत्म विश्वास से आर्थिक निवेश की कई लावकारी युजनाएं सामने आएंगी पारिवारिक प्रेणा और पत्नी की सलाह लावदायक सिद्धोगी स्वास संबंदी अनुकूलता बनी रहेगी सिच्छा प्रदियोगिता में सफलता मिलेगी संतान संबंदी सुख समाचार मिल सकता है वैवाहिक मामलों के लिए समय अनुकूल है करक रासी के जात तक मानसिक रूप से खुश और उत्साहित महसूस करेंगे चंद्रमा धीरे धीरे पूर्णिमा की तरफ बढ़ रहे है आर्थिक लाव के कई आउसर मिलते जाएंगे आपका उर्जा अस्तर नई कारियोजनाओं के लिए सक्षम होगा सकारात्मत निरने लेते हुए कारियोप में परिवर्थित करते जाएं संतान वा आर्थिक पक्ष अनुकूल रहेगा सिक्षा प्रतियोगिता के छेत्र में सफलता मिलेगी सत्रु पक्ष हावी रहेगा मगर पारिवारिक सुक्षन तुष्टी महसूस करेंगे पत्नी के स्वास्त से संबंदित चिंता लगी रहेगी सिंग राशी के जातक मानसिक रूप से उर्जावान और साउंदार्य प्रधान मानसिक्ता महसूस करेंगे मगर स्वास्त संबंदित सावधानिया रखनी होगी खास तोर से पेट संबंदित मामलों में दिक्कत हो सकती है ब्यावसाई का अनुकूलता बनी रहेगी संबंदित मामलों में अचानक यात्रा का योग संभावित है नए प्रस्तावों के प्रति साजेदारी अभी उचित नहीं होगी सार्थक कार्यों में अपनी पहल बनाए रखें आर्थिक निवेश के लिए समय अनुकूल है परिवार में आनंद और खुशी का महाल बना रहेगा घरेलू संसाधनों में व्रिध्धी होगी शिक्षा प्रतियोगिता में प्रयास अधिक करनी पड़ेगी अपनी आंतरिक उर्जा को और बढ़ाने की कोशिश करें कन्या राशी के राश्य स्वामी बुद्ध, वक्त्री और अस्त चल रहे हैं जिससे स्वासम्बंधी मामले में सावधानी अप्यक्षित है मगर ब्यावसाईक मामलों में सुधार का दौर जारी रहेगा भविश में अपने कारे छेत्र में सफल रहेंगे सकारादमक प्रयास को और गति देने की आवस्यक्ता होगी मित्रों और सहयोगियों से अनुकूलता बनी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म कर्म और मित्रों पर खर्च की इस्थिती संभावित है संतान संबंधी चिंता अभी बनी रहेगी शिक्षा प्रतियोगिता में प्रयास करें, धार्मिक और ब्यावसाईक यात्राएं संभावित हैं तुला रासिके जात्कों को स्वास संबंधी मामलों में सुधार मिलता जाएगा मगर मन का अंतरदंद आपके कारिश्षेतर और उर्जास्तर को प्रभावित करता रहेगा हाला कि अच्छे कामों में बित्य निवेश के लिए सहयोग मिलता जाएगा ब्यावसाईक अन्यमित ताएं संभावित हैं इसका आपको ध्यान रखना होगा यदि आप सरकारी विभाग में हैं तो भी आर्थिक लेन देन वो सरकारी काविजातों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करें संतान संबंधी अनुकुलता बनी रहेगी स्वास संबंधी अनुकुलता बनाए रखने के लिए योगा और व्यायाम उचित होगा सहयोग मिलता रहेगा नवीन कार योजनाओं और साजेदारी के लिए समय अनुकुल है अपनी क्रियासीलता को हर हाल में बरकरार रखें सिक्षा प्रप्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी आर्थिक पक्स सामाने रहेगा आय से अधिक ब्याय की इस्थिती बनी रहेगी पत्नी के साथ स्वास्त के प्रती चिंता बनी रहेगी धनुरासी वाले जातकों की आलत से प्रधान मानसिक्ता संभावित है आराम करने की प्रवित्ती में व्रिध्धी होगी यदि धैर, आत्म विश्वास और सक्रियता बनी रही तो कारी वजनाओं में सफल रहेंगे और नए प्रस्ताव सामने आएंगे सुख और संतुष्टी महसूस करेंगे विवादों के निप्टाने का योग बनता है सिक्षा प्रत्योगिता और संतान के मामलों में सहयोग मिलता रहेगा पारिवारी कुछ देश्यों की पूर्ती में भी मन लगा रहेगा धार्मिक भावना में व्रिध्धी होगी और देव दर्शन के योग बनते हैं मकर राशे के जात्कों की सक्रियता बनी रहेगी और कारियोजनाओं में सफलता हासिल होगी आठिक लाफ समाने रहेगा, आत्म विश्वास में बृद्धी होगी और सीखने का मौका मिलेगा लोग प्रियता मिलेगी और प्रिशंसा के पात्र बनेंगे उन्नती का दोर जारी है, कारेशेट से संबंधित यात्रा संभावित है संतान संबंधि सुभ समाचार मिल सकता है सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी साथ ही अपने स्वास पर आवश्चक सावधानी बरकरार रखें कुम्भरासि के जात्कों के लिए आज विशेश प्रेरणा वाला दिन रहेगा योजनाओं में कुछ नवीन विश्यों पर प्रयास करेंगे जो कि आठिक पक्ष के लिए लावदायक सिद्ध होगा धन संबंधि मामलों में अचानक लाव संभव है साजेदारी सफल रहेगी और रुके हुए काम संपन्ध होंगे साशन सथावब अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा अध्याण अध्यापन में सहयोग मिलेगा संतान के प्रतियात्मिश्वास में पृद्धी होगी बागेवस काम अच्छे होंगे धार्मिक भावना बलवती रहेगी, वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल है मीन राशी वाले जातकों के दिन्चर्या में आलस और अकर्मन्यता संभावित है चन्द्रमा के छठ में और सुक्र के नक्ष़तर में होने की वज़ा से कारी छेतर को नजनानदाज करने की प्रवृत्ति बनी रहेगी आत्मिश्वास और सक्रियता कम होने से गचनात्मक कारियों में बाधा संभावित है हाला कि ब्यावसाई का नुकूलता बनी रहेगी आर्थिक पप्ष आपके मेहनत और धैरे के अनुरूप बना रहेगा विभागी अधिकारियों से सहयोग वा लाव मिल सकता है साथ ही स्वास संबंदी विशे सावधानी रखनी चाहिए आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए